करती हूँ। आज हम प्री बोर्ड के सेकंड पार्ट को एक्सप्लेन करने वाले हैं और इसके अंदर क्वेश्चन पेपर का कौन सा पार्ट आने वाला है उसको डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन पेपर का जो सेक्शन बोर्ड के अंदर सेक्शन ए आता है उसमें रीडिंग पोर्शन आता है। तो रीडिंग पोर्शन के अंदर हमारे दो अनसीन पैसेज लिए होते हैं जिसमें हमको कहीं से भी कोई पैसेज आता है और उसमें दिए गए क्वेश्चंस को आंसर करने होते हैं। टोटल पैसेज हमारा आता है नाइन मार्क्स का, तो नाइन मार्क्स का के अंदर पर क्वेश्चन हमारा वन मार्क का रहता है। तो किस तरीके से हमको उसमें आंसर को करना है ये देखेंगे। तो सबसे पहले पैसेज को सॉल्व करने के लिए हमको क्वेश्चंस रीड कर लेने हैं जिससे जिससे हमें आंसर करने में थोड़ी सी ईजी हो। तो सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, what the what was the size of trench. सबसे पहले हमको क्या करना है, फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर जो पूछा है कि ट्रेंच का साइज क्या था। तो ट्रेंच मीन होता है खाई, तो इसके अंदर ट्रेंच वर्ड जहाँ जहाँ रहा है वहाँ पर हमको देख लेना है। सबसे पहले हमको पैसेज को एक्सप्लेन कर लेना है। There was another Indian with the professor and his troop who took no part in the strong man act but spent the entire time digging a shallow trench about 10 feet long and 2 or 3 feet wide. तो यहाँ पर हमको देखना है कि क्या कह रहा है ये पैसेज। तो क्या था कि एक दूसरा इंडियन था जिसके साथ में एक प्रोफेसर था और प्रोफेसर के साथ में उसका एक ग्रुप था। ट्रूप से मतलब सैनिकों का एक उसके साथ में एक ग्रुप था। हु टुक नो पार्ट, जिसने स्ट्रॉन्ग मैन के साथ में किसी भी गतिविधि को करने में पार्ट नहीं लिया था, but spend the entire time digging a shallow trench. लेकिन वो क्या करता रहा था कि सारे टाइम एक शैलो ट्रेंच को, एक हल्की सी उथली सी जो जिसकी गहराई बहुत ज़्यादा नहीं थी, तो उस खाई को, ट्रेंच मीन खाई, तो उस खाई को वो खोदने में लगा। वो लगभग कितनी थी, टेन फीट लंबी थी एंड टू और थ्री फीट वो डीप थी। मतलब क्या था, थोड़ी सी चौड़ी थी, वाइड मीन चौड़ी। By the time professor has finished his act, अब क्या था कि उसी समय से प्रोफेसर जो था उसने अपने काम को फिनिश कर दिया। This trench had been filled with red को red hot coal from the cook house. अब उसने क्या किया कि उस ट्रेंच के अंदर कुक हाउस में से, मतलब रसोई घर में से उसने एकदम तेज जलने वाले जो कोयले थे वो ला करके उस ट्रेंच को उसने भर दिया। There was no funny business about this fine this fire trench either way. तो क्या था, इसमें कोई मज़ा आने वाला काम नहीं था। बिजनेस से मीनिंग या काम से है। इस इस ट्रेंच को आग वाली जो खाई थी उसको, उसके लिए कोई दूसरा काम नहीं था। We gathered around it, around it and the heat from it was intense. और क्या था कि हम वहाँ पर इकट्ठा हो गए। और क्या देखा था हमने कि जहाँ हम खड़े थे सारे लोग इकट्ठा होकर, तो उस जगह इंस्टेंस, वहाँ थोड़ी सी ही दूरी से गर्माहट उस खाई में से कोल, गरम कोयलों की गर्माहट आ रही थी। रेदर एन एल्डरली जेंटलमैन, और वो दूसरा जो व्यक्ति था, वृद्ध व्यक्ति था, को then stood, so then stood at one end of the trench, और वो जाकर फिर वहाँ उस खाई के एक तरफ खड़ा हो गया। Splashed water from a nearby bucket over his bare feet, तो उसने अपने नंगे पैरों पर, खाली पैरों पर उसने उस पास में रखी हुई एक बकेट से, बाल्टी से पानी को छिड़का। स्पेल्स मीन हो रहा होता है छिड़कना, तो उसने पानी को छिड़का। And then proceeded to walk over the red hot coal along with the whole length of the trench. तो उसने क्या किया, फिर पानी को छिड़का और फिर वो उस खाई की लंबाई पर, सारी लंबाई पर उस गरम कोयले की जो लंबाई थी, खाई की लंबाई थी, उसके ऊपर वो चलने लगा, आगे की तरफ बढ़ने लगा। It was an incredible spectacle. We we could see the long flame, low flame from the red coal licking around his bare feet as he slowly walked to the end of the trench. तो क्या देखा हमने, एक इनक्रेडिबल स्पेक्टिकल। इनक्रेडिबल से मीनिंग होता है अनबिलीवेबल, स्पेक्टिकल से मीनिंग सीन, यानी कि दृश्य। तो हमने क्या देखा वहाँ पे, एक इन, इनक्रेडिबल दृश्य देखा, एक अद्भुत दृश्य देखा जिस पर यकीन ना किया जा सके। We could see low flames, और हम छोटी छोटी फ्लेम्स को देख सकते थे from the red hot coal. किसमें से, उस खाई में से जो गर्म कोयलों से भरी हुई थी, तो उसमें से छोटी छोटी फ्लेम्स को देख सकते थे। लिकिंग, लिकिंग का मीनिंग होता है चाटना।
चाटना या यहाँ पर कहें तो टच करना से मीनिंग है। तो यहाँ पर उसके वो नंगे पैरों को, खाली पैरों को वो छोटी छोटी फ्लेम जो थी वो छू रही थी या टच कर रही थी। As he slowly walked to the end of the trench, जैसे ही वो धीरे धीरे उस खाई की तरफ आगे आगे चलता जा रहा था। व्हेन ही रीच्ड इट, और जब वो पहुँच गया, एज इफ नॉट सेटिस्फाइड, जैसे मानो कि वो एक बार उस खाई पर चलकर सेटिस्फाइड नहीं हुआ था। He turn round and walked back to the same way, और फिर वो मुड़ा और उसी तरीके से वापस आया। Then he squatted down on the ground, और फिर क्या था कि वहीं पर वो जमीन पर, स्क्वेटेड से मतलब पालथी लगा के बैठना, तो वो जमीन पर पालथी लगाकर बैठ गया। Gesture to his gesture to his feet, और अपने पैरों को देखने लगा। And invited us all to inspect them, और हमको इनवाइट करने लगा कि हम भी उसके पैरों को देखें। इंस्पेक्ट का मतलब देखना, देखना या ऑब्जर्व करना। वी डिड, हमने उसके पैरों को देखा। And there was no so much as a blister anywhere to be seen, और हमने देखा कि उसके पैरों के ऊपर एक भी छाला नहीं पड़ा था उस आग पर जाने की वजह से। ब्लिस्टर से मीनिंग छाला या फाला। I had I I had pushed forward through the crowd to get a closer look at this amazing character's feet. फिर क्या था कि मैं आगे की तरफ, मुझे भीड़ में धक्का लगा दिया गया। Get closer look as amazing character's feet, जिसके की वजह से मैंने उस अमेजिंग कैरेक्टर के पैरों को नज़दीक से देखा। And I as I knelt down beside him, और जैसे ही मैं उसके, अ, बगल में घुटने के बल बैठा, नेल्ट से मतलब घुटनों से बैठना ज़मीन पे, I felt something thrust into my hand, और फिर मैंने फील किया कि कुछ मेरे हाथों के अंदर ऐसे ही ठूस दिया गया। थ्रस्ट का मतलब ठूसना। इट वॉज अ हैंडकरचीफ, तो वो क्या था जो मेरे हाथों में ज़बरदस्ती दे दिया गया, वो एक रुमाल था। हैंडकरचीफ मीन रुमाल। And it was then that I recognized him, और फिर मैं उस समय उसको पहचान गया।
He had looked at me once, और उसने एक बार फिर से मुझे देखा ब्रीफली, थोड़े समय के लिए। As he passed passed the handkerchief to me. अब जैसे ही वह मेरे नज़दीक से उस रुमाल को लेकर गुजरा, but when I went to speak to him he looked away again, so I kept my mouth shut. लेकिन जब मैं उससे कुछ कहने के लिए गया, he looked again, he looked away again, तो उसने मुझे फिर से देखा। So I kept my mouth shut, इसीलिए मैंने अपना मुँह बंद रखा। If I wanted to pretend, अगर मैं ये बहाना करना चाहता था that he didn't understand English then, कि उसको इंग्लिश समझ में नहीं आती थी, तो फिर that was all right by me, तो ये मेरे लिए बिल्कुल ठीक था। ऑब्वियसली, बेशक ही, it amuse him to listen to the comment of the admiring crowd gather around him. तो क्या था कि ये चीज़ें जो थी ना, उसे बड़ा ही क्या करती थी, आश्चर्यचकित करती थी। अम्यूज से मेरी सरप्राइज करना, कि वो क्या होता था, वो सरप्राइज होता था जब उसके चारों ओर इकट्ठा हुई भीड़ जो थी उसकी प्रशंसा करके कमेंट कर रही होती थी। The professor by now had recovered from his encounter with the five ton trucks. तो प्रोफेसर ने अब क्या किया, प्रोफेसर ने वहाँ पर <coughs> his encounter with the five ton truck, तो वो क्या करके आया, पाँच टन के ट्रक को अपने साथ में लेकर आया इस चीज को रिकवर करने के लिए। And he came over to say in halting English, तो वो क्या करने लगा, वो इस पर अटक अटक के इंग्लिश को बोलने लगा। हॉल्टिंग मीन क्या होता है, अटकना। That fire walker would take a volunteer with him across the fire trench. अब क्या था कि आग पर चलने वाले व्यक्ति जो स्वयं अपनी इच्छा से उसके साथ उस आग पर चलने के लिए आए। This of course produce a big laugh, तो बेशक ही इस पर ए, बहुत वो ये चीज़ जो थी बहुत मजाक करने वाली थी। But I did not join it, लेकिन मैंने उसमें शामिल नहीं हुआ। I knew then that I was going across the fire trench, although the very thought of it made me go ice cold with fear.
तो मैं जान गया कि मुझे अभी उस आग की खाई को पार करके जाना था। यद्यपि ये जो विचार था ना वो मुझे ऐसा बना देता था, बिल्कुल मुझे जड़वत कर देता था, किससे? डर से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या था कि साइज पूछा था ट्रेंच का, तो जैसा कि यहाँ पर पैसेज के स्टार्टिंग में ही दिया गया है कि ट्रेंच जो थी वो कितनी थी लगभग, तो trench was ten, about ten feet long and two feet, two और थ्री फीट वाइड। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाता है the trench was about ten feet, ten feet long and two <clears throat> और थ्री फीट वाइड। के खाई जो थी लगभग, आ, दस मी-, दस फीट की तो लंबी थी और दो या तीन फीट चौड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did the, uh, elderly person do before walking over the red hot coal. कि आग पर चलने से पहले, उस गर्म कोयले की खाई की आग पर चलने से पहले वो व्यक्ति क्या करता था। तो हमने पैसेज में अभी प-, पढ़ा था कि वो आग पर चलने से पहले क्या करता था। Before walking over the red hot coal the elderly man splashes water over his bare feet. तो क्या करता था वो व्यक्ति, आ, <clears throat> वृद्ध व्यक्ति जो था वो अपने पैरों पर, आ, नंगे पैरों पर वो पानी को छिड़कता और उस आग पर चलता था, कि उसको चलने से पहले वो ये करता था। देखिए पैसेज के अंदर यहाँ पर मिल जाएगा आपको, <clears throat> ये यहाँ पर splashes water from nearby bucket over the bare feet, फिर उसके बाद में वो उस ट्रेंच पर चलता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, <clears throat> what harm was caused to the elderly gentleman by this action. क्या नुकसान होता था उसको इस एक्शन को करने के बाद में? तो कोई भी नुकसान नहीं होता था, कोई भी, आ, छाला या फाला वहाँ नहीं होता था, तो नो हार्म आ जाएगा यहाँ पर। No harm was caused to the elderly man, elderly gentleman. Next question है when did the narrator recognise the man. हमने पढ़ा पैसेज के अंदर कि नैरेटर ने उस व्यक्ति को कब पहचाना था। तो कब पहचाना था? हमने देखा था कि उसने उसके हाथ में एक रुमाल दिया था, ये यहाँ पर देखिए, तो वो उसको पहचान गया था, उस, आ, करतब दिखाने वाले व्यक्ति को पहचान गया था। तो क्या लिखा है यहाँ पे, when the elderly gentleman return the narrator his handkerchief he recognise the man. तो जब उस वृद्ध व्यक्ति ने उस नरेटर को, अ, उसका रुमाल लौटाया तब वो उसको पहचान गया था। Next question, what did the crowd do to amuse the man.
तो भीड़ जो थी उस व्यक्ति को कैसे सरप्राइज करती थी, हमने पढ़ा वहां पे लास्ट पैराग्राफ के अंदर। <clears throat> The crowd admire the man to amuse him. जब भीड़ उसको एडमायर करती थी, उसकी प्रशंसा करती थी, तब वो व्यक्ति आश्चर्यचकित होता था। Next question, who was the heading the troupe. तो क्या था कि कौन उसको हेड कर रहा था, लीड कौन कर रहा था उस ट्रूप को, उस करतब दिखाने वाले ग्रुप को लीड कौन कर रहा था। तो पैसेज के स्टार्टिंग में ही दिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर अनदर इंडियन प्रोफेसर भी था उसके साथ में। तो उस ट्रूप को एक इंडियन व्यक्ति जो था वो उसको हेड कर रहा था, एक इंडियन प्रोफेसर जो था वो उसको हेड कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है नॉट वेरी डीप। तो इसका हमको सिंगल वर्ड के अंदर आंसर मेक करना है, नॉट वेरी डीप। तो जब पैसेज हम पढ़ रहे थे तो वहां पर हमने अंडरलाइन करके बताया कि जो बहुत ज़्यादा गहरा नहीं है उसको हम आ, <clears throat> इस वर्ड के लिए यूज़ करेंगे तो उसको हम शैलो बोलते हैं। सीन, सीन को भी हमने अंडरलाइन किया पैसेज के अंदर। स्पेक्टिकल, सीन का मतलब होता है दृश्य, तो जो चीज़ हमें दिखाई देती है स्पेक्टिकल वर्ड उसके लिए यूज होगा। ऑपोजिट द फ्लुएंट, फ्लुएंट का मीनिंग बताना है, फ्लुएंट का मतलब होता है आ, बिना रुके कहना। तो यहाँ पर हॉल्टिंग जो हमने मार्क किया पैसेज के अंदर, हॉल्टिंग यानी कि अटक अटक के बात को कहना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिक्स मार्क्स का है, पर क्वेश्चन हमारा वन मार्क का है। तो पहले इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं पैसेज को। तो देखते हैं क्वेश्चन हमारा फास्टिंग से रिगार्डिंग है। फास्टिंग क्या चीज करती है हमारी बॉडी के अंदर। Fasting is said to bring a host of benefit. तो फास्टिंग क्या बनाती है, बताती है फास्टिंग हमारे, कहा जाता है कि फास्टिंग बहुत सारे बेनिफिट्स को बताती है। Provide it's done under medical supervision. तो वो क्या करती है, फास्टिंग मेडिकल सुपरविजन को प्रोवाइड करती है। Doctor explain how to go about it. तो डॉक्टर इसके बारे में बताते हैं कि ये कैसे काम करती है। Food is to the body what fuel is to a motor vehicle. तो वो एक एग्जाम्पल से बताते हैं डॉक्टर्स कि क्या बताते हैं कि एक मोटर व्हीकल के अंदर जो फ्यूल वर्क करता है वैसे ही फूड हमारी बॉडी के अंदर काम करता है। इट प्रोवाइड्स एनर्जी. तो फूड क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी देता है, हेल्प्स करता है रिपेयर करने के लिए, और रेजुवेनेट मतलब हमारी बॉडी को जवान बना के रखता है। The body and confers many other benefits. और बॉडी जो है वो हमारे, ये फास्टिंग जो है वो हमारी बॉडी के अंदर कई सारे बेनिफिट्स को लेकर आती है। A lot of research has been done, बहुत सारे संशोधन किए गए हैं यहाँ पे, शोध किए गए हैं, सॉरी, <clears throat> बहुत सारे इस पर फास्टिंग को लेकर शोध किए गए हैं and is being done on fasting, और फास्टिंग को लेकर हो भी रहे हैं बहुत सारे शोध। व्हेन वन फास्ट, जब कोई व्यक्ति फास्ट करता है, the digestive organ get rest, तो हमारा जो डाइजेस्टिव ऑर्गन होता है वो रेस्ट करता है उस समय। And all body mechanism are clean, और हमारी बॉडी पूरी तरह से क्लींज हो जाती है, साफ हो जाती है। While fasting the natural process of toxin exertion continues, और जब फास्टिंग की जाती है तो एक प्राकृतिक प्रक्रिया है टॉक्सिन एक्सर्शन के लिए, मतलब कि हमारी बॉडी के अंदर जो विषाक्त मल होता है उसको बाहर निकालने में वो लगातार काम करती है। While influx of new toxin is reduce, और जब वो क्या कर रही होती है, वो बॉडी के अंदर नए टॉक्सिन को इनफ्लश कर रही होती है। इनफ्लश से मतलब बाहर निकाल रही होती है। The energy using used for digestion is redirected to immune function and cell growth. तो एनर्जी <clears throat> सामान्यतः डाइजेशन के लिए जो ऊर्जा प्रयोग की जाती है तो वो क्या करती है, इम्यून फंक्शन को और सेल ग्रोथ कर रही होती है। Fasting help you heal with greater speed. Fasting क्या करता है, उपवास क्या करता है या भूखा रहना क्या करता है, वो आपको हील करने में बहुत तेजी कर देता है। यानी कि जो भी चीज़ होती है तो आपको आ, किसी भी चीज़ को ठीक करने में वो स्पीड तेज कर देता है। क्लींजेज योर लिवर, आपके लिवर को साफ करता है। Kidney and colon purifies your blood, आपके किडनी और कॉलन को साफ करता है। प्योरीफाइज योर ब्लड, आपके ब्लड को साफ करता है। Helps to lose excess weight and water, और आपकी बॉडी के अंदर से एक्सेस वेट को और पानी की जो एक्सेस मात्रा होती है उसको कम करता है। फ्लश आउट टॉक्सिन्स, और क्या करता है, टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। क्लींस क्लियर्स द आईज, आपकी आँखों को साफ करता है। And tongue and cleanses the breath, और आपकी जीभ को और आपकी सांसों को वो साफ करता है। अनदर रिसर्च सेज फास्टिंग, दूसरे रिसर्च जो है वो फास्टिंग के लिए बताते हैं, इवन ओकेजनली, यहाँ तक कि कभी-कभी हेल्प इन डिटॉक्सिफिकेशन, वो क्या करते हैं, डिटॉक्सिफिकेशन के लिए भी मदद करते हैं। थ्रू फास्टिंग, फास्टिंग से वी रिस्ट्रिक्ट डाइजेस्टिव एक्टिविटी, हम क्या करते हैं, <clears throat> प्रतिबंधित करते हैं जो डाइजेस्टिव एक्टिविटी होती है उनको। And so energy is utilise to cleanse different system. तो एनर्जी क्या करती है, इस तरीके से अलग-अलग तरीके से जो क्लींस के सिस्टम होते हैं उनको यूटिलाइज करती है, यानी कि उसमें काम करती है। फास्टिंग इम्प्रूव्स मेटाबॉलिज्म, फास्टिंग आपके मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करती है, यानी कि आपकी उपापचय प्रक्रिया को इम्प्रूव करती है। शार्पेंस द सेंसेस, आपके जो ज्ञानेंद्रियां होती हैं उनको, आपके सेंसेस जो होते हैं उनको तेज करती है। काम द माइंड, दिमाग को क-, अ, शांत रखती है। हेल्प्स द लूज वेट, और वेट को कम करने में भी आपकी मदद करती है। Improve the general, uh, immunity, improves the concentration and the mental clarity. और वो क्या करती है, मेंटल, अ, <clears throat> इम्यूनिंग सिस्टम को, आपके सामान्य जो इम्यूनिटी होती है आपकी उसको इम्प्रूव करती है, यानी कि आपके जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है उसको इम्प्रूव करती है, सुधार लाती है उसमें। इम्प्रूव कंसंट्रेशन, आपके ध्यान लगाने की प्रक्रिया को भी इम्प्रूव करती है। मेंटल क्लैरिटी लाती है आपके अंदर। फास्टिंग इफ अंडरस्टूड, अगर फास्टिंग को समझा जाए, एंड डन अंडर सुपरविजन, और इसको देखा जाए, has tremendous benefits, benefits and impacts at various plans. तो इसके अंदर क्या है, इसके बहुत बड़े-बड़े बेनिफिट्स हैं और इसके जो प्लान्स हैं कई तरह के, उनका, उनका जो प्रभाव है, उनका जो, आ, लाभ है वो बहुत ज़्यादा है। Mental, emotional, physical and spiritual, यानी कि मानसिक, संवेगात्मक, शारीरिक और आध्यात्मिक, इसके बेनिफिट्स हैं। स्पेशली विशेष तौर पे it serves as an aid to effective detoxification. तो ये क्या करती है, एक प्रभावकारी डिटॉफि-, डिटॉक्सिफिकेशन, यानी कि प्रभावकारी विषाक्तीकरण को, विषाक्तीकरण के तौर पर कार्य करती है या उसके लिए, उसके जैसे वो काम करती है। Helps in repair and rejuvenation, और वो क्या करती है, आपको रिपेयर करती है, सुधार लाती है आपकी बॉडी के अंदर, मदद करती है और जवान बनाए रखने में मदद करती है। Offers rest to the gastro intestinal system, और वो क्या करती है कि आपका जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम है उसको रेस्ट करना प्रोवाइड कराती है या रेस्ट कराती है। And promotes metabolism of excess fat, और अतिरिक्त जो वसा है आपकी बॉडी के अंदर तो वो मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करता है। मेटाबॉलिज्म के अंदर जो एक्सेस, आ, <coughs> आपकी उपापचय प्रक्रिया का जो अतिरिक्त वसा है उसको प्रमोट करता है। The crucial point to note is the difference between fasting and starvation. अब क्या है, एक जो मुख्य तौर पे एक जो आ, बात यहाँ पर उस पर ध्यान दिया जाए तो डिफरेंस बताया गया है फास्टिंग के अंदर और भूखमरी के अंदर। Research suggests that there are major health benefits to calorie restriction. तो यहाँ पे कई सारे रिसर्च ये बताते हैं कि कैलोरीज रिस्ट्रिक्शन यानी कि जो कैलोरीज को कम करने के जो बेनिफिट्स हैं, बड़े-बड़े जो आपके शारीरिक स्वास्थ्य के जो फायदे हैं वो बताते हैं एक रिसर्च के द्वारा। अमोंग अदर थिंग्स कि दूसरी जो चीज़ें हैं, it slows down the ageing process. तो वो दूसरी चीज़ें क्या करती हैं, उसके ज़रिए ये क्या करता है कि आपकी जो बढ़ती हुई उम्र है, प्रोसेस की प्रक्रिया, आपकी बढ़ती हुई उम्र की जो प्रक्रिया है उसको वो स्लो कर देती है। According to the US Nation Academy of Science, किसके थ्रू, यूएस की nation, national academy of science के अनुसार other benefits include stress resistance. तो दूसरे जो बेनिफिट्स हैं ना, बेनिफिट्स हैं, तो वो क्या करते हैं, इसके अंदर स्ट्रेस को कम करने में वो सहायक होते हैं या शामिल होते हैं। इंक्रीज द इंसुलिन सेंसिटिविटी, और आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाते हैं। And increase the life span, और आपके जीवन का, आपका जो जीवन है उसको भी बढ़ाते हैं। Glucose is the body, body's primary fuel source. अब ग्लूकोज जो है ना वो बॉडी का प्राइमरी फ्यूल है, प्राइमरी फ्यूल का स्रोत है, प्राथमिक स्रोत है आपके, अ, बॉडी के फ्यूल का। And is essential for the brain functioning, और वो आपके दिमाग का जो फंक्शनिंग है, जो दिमाग जिस तरीके से कार्य करता है उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। When denied glucose for more than eight, four eight hours, और जब आठ से सा-, चार से आठ घंटे से भी ज़्यादा ग्लूकोज इसके लिए मना कर देता है, the body convert glycogen store in the liver into the usable form of fuel. तो आपके लिवर के अंदर इकट्ठा किया गया ग्लाइकोजन वो क्या करता है, इसको बॉडी में ग्लाइकोजन में बदल देता है। And supplements it with small amount of protein, और आपकी बॉडी के अंदर जो बहुत कम मात्रा में, अ, प्रोटीन होता है वो उस सप्लीमेंट का काम करता है। This will last for up to 12 hours before the body turn to glycogen store in the muscles. तो क्या होता है, ऐसा 12 घंटा तक लंबे समय तक चलने से पहले आपकी बॉडी जो होती है वो ग्लाइकोजन जो आपके मसल में स्टोर था वो काम करना शुरू कर देता है। It glucose is still denied at it at this point. अगर ग्लूकोज जो है वो इस पॉइंट पर, इस बिंदु पर काम अभी भी काम करने के लिए मना करता है, the body continues to use the fat for as long as it is available. तो बॉडी क्या करती है, आपकी बॉडी के अंदर जो फैट यूज है, यू, जो आपके, अ, बॉडी के अंदर फैट अवेलेबल है उसको लंबे समय तक काम करने में लेती है। If the fast is not broken, और अगर व्रत नहीं तोड़ा जाता है तो स्टार्वेशन ऑकर्स, तो भूखमरी पैदा हो जाती है या उसमें होने लगती है। As the body begins to use the protein for fuel, तो बॉडी के अंदर जो प्रोटीन, आ, पड़ा होता है तो वो उसको काम करना शुरू कर देती है। Death can occurs if fasting is paused is pursued to the point of complete starvation. तो मृत्यु हो सकती है अगर फास्टिंग को और आ-, आगे समय तक बढ़ा दिया जाता है। तो <coughs> देखें फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what does the benefit, what does, what does the fasting improve. तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि फास्टिंग जो है वो क्या चीज़ इंप्रूव करता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर हमने पढ़ा था पैसेज में कि फास्टिंग जो है, uh, improves the metabolism, immunity and mental clarity. तो किस चीज़ को वो इम्प्रूव करता है, uh, मेटाबॉलिज्म, इम्यूनिटी और मेंटल क्लैरिटी को। What does fasting provide us, अब फास्टिंग क्या चीज़ हमें प्रोवाइड करती है, तो फास्टिंग जो है वो हमें एनर्जी प्रोवाइड करती है। What are the benefits of fasting, fasting करने के क्या बेनिफिट होते हैं, तो बेनिफिट क्या है, benefits of fasting are mental, spiritual and emotional. तो ये फास्टिंग करने के बेनिफिट्स होते हैं। Next question, what is one of the major health benefits of fasting to calorie restriction. Fasting के सबसे जो फायदे होते हैं, सबसे ज़्यादा फायदे होते हैं कैलोरी रिस्ट्रिक्शन करने के लिए, तो वो क्या है, यहाँ पर एक बेनिफिट बताना है आपको। Fasting slows down the ageing process. तो हम कोई भी लिख सकते हैं, हमने यहाँ पे क्या लिखा है कि फास्टिंग क्या करती है, एजिंग प्रोसेस को डाउन कर देती है या स्लो कर देती है। Choose the word from the passage which means main. हमको मेन का सिमिलर वर्ड बताना है, इसका मीनिंग बताना है। तो यहाँ पर इसका सिमिलर वर्ड है मेजर। तो यहाँ पर देखें क्वेश्चन में ही दिया गया है, तो प्रमुख स्वास्थ्य लाभ जो होते हैं वो फास्टिंग करने से होते हैं, तो यहाँ पे मेजर को मेन के सिमिलर वर्ड में लिया है। Choose the word from the passage which is opposite to loses. अब आपको लॉसेस बताने हैं, लॉसेस क्या-क्या होते हैं। तो यहाँ पे पूरे पैसेज के अंदर बेनिफिट्स वर्ड दिया है और एक हील वर्ड दिया है कि लॉसेस का जो ऑपोजिट है वो बेनिफिट्स है या हील है, तो आप दोनों में से एक कर सकते हैं। Next question, combine the following sentences sentences using the conjunction that is provided in the bracket. आपको जो भी कंजक्शन यहाँ पर दी गई है तो उसमें से कोई भी एक कंजक्शन का यूज करना है। तो देखें यहाँ पर हमने एक को सेलेक्ट किया है एदर और को, तो यहाँ पर देखें आप पहले इसको सॉल्व करने से पहले हम सेंटेंस को समझ लेंगे। Teacher dash teachers dash my friend has taken food. तो यहाँ पर देखें टीचर और मेरे फ्रेंड हैज, यहाँ पर वर्ब जो है वो सिंगुलर ली गई है कि या तो टीचर या फिर मेरे फ्रेंड्स ने, हैड हैज टेकन फूड, उन दोनों में से एक ने खाना खाया। अगर दोनों आता, बोथ और एंड आता, तो यहाँ पर हम प्लूरल वर्ब का यूज करते। तो सिंगुलर वर्ब है तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर एदर और का यूज करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस है, नेक्स्ट सेंटेंस देखें, ऑल दो लिखा है हमने यहाँ पे, यहाँ पर कंजक्शन यूज किया था एज और ऑल दो। तो कोई भी सेंटेंस जब यहाँ पे लिया जाता है उसके अंदर अगर आ, किसी भी काम को किया जा रहा है और उसके ऑपोजिट अगर आ, उसका रिजल्ट आ रहा है, तो जैसे यहाँ पे है राम वर्कड हार्ड, राम, राम ने बहुत कठिन परिश्रम किया, he failed in the examination, लेकिन फिर भी वो फेल हो गया। तो यद्यपि उसने काम तो बहुत किया लेकिन फिर भी वो फेल हो गया, तो यहाँ पर हम क्या सिलेक्ट करेंगे, although. Question number four, join the following sentences using the word, using the word given in the bracket. आपको क्या करना है कि सेंटेंस के अंदर जो वर्ड दिया गया है उसको यूज करके हमको सेंटेंस मेक करना है। तो ये हमारा टॉपिक क्लॉज से लिया गया है कि आपको क्लॉज के अंदर इसको सॉल्व करना है। तो क्लॉज के अंदर फ्रेंड्स क्या करते हैं कि कोई भी दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करने के लिए क्लॉज का यूज किया जाता है। तो क्लॉज जो होता है वो हमारे नाउन से रिलेटेड होता है, तो उससे रिलेटेड जो भी प्रोनाउन आता है उसके लिए हम इनको यूज करते हैं। अब जैसे यहाँ पर दिया है हुज, तो हुज जो होता है वो पजेसिव रिलेटिव प्रोनाउन है। यहाँ पर सेंटेंस के अंदर नाउन से रिलेटेड क्या पजेसिव दिया गया है, हिज दिया गया है, तो इसकी जगह पे हमको इसको रिप्लेस करना है। तो जहां पर भी हमारा कोई भी नाउन आता है या कोई भी एंटेसिडेंट आता है तो उसके पास ही हम रिलेटिव प्रोनाउन को ले आते हैं। तो जैसे इसको सॉल्व करेंगे, He saw the boy. अब हम बॉय की बात कर रहे हैं तो बॉय से रिलेटेड चीज यहाँ पर ये थी, तो हम यहाँ पे हिज को रिमूव करके हुज को ले आएँगे, तो हुज को ले आएँगे, उसके बाद में उससे रिलेटेड जो भी नाउन है उसको यहाँ रख देंगे और सेंटेंस को कंप्लीट करके। तो जैसे यहाँ पे लिखा ही सॉ द बॉय, उसने लड़के को देखा जिसके की टांग टूटी हुई थी, तो लड़के को देखा, तो यहाँ पे पैर का कनेक्शन इस लड़के से है, ये एंटेसिडेंट है, तो जहाँ पर एंटेसिडेंट होता है कोई भी नाउन होती है तो उससे रिलेटेड कोई भी प्रोनाउन होती है तो उसको हम वहाँ पे उसके पास में रख देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दे आर द स्टूडेंट। अब देखें यहाँ पे ये प्रोनाउन है और यहाँ पर ये प्रोनाउन है, दे का यूज किया गया है यहाँ पर किसके लिए, स्टूडेंट्स के लिए। तो they are the students, वे स्टूडेंट है, they have just arrived from Japan. तो वापस स्टूडेंट के लिए जो वह प्रोनाउन यूज की गई है वो दे ही यूज की गई है, तो यहाँ पर दे को रिमूव करके वो हु को वहाँ पर रिप्लेस कर देंगे उसके लिए। दे आर द स्टूडेंट्स, ये वाला दे रिमूव कर देंगे यहाँ पे, उसकी जगह पर हम हु लिखेंगे, फिर हैव लिख देंगे, बाकी सेंटेंस एज इट इज लिख देंगे। Have just arrived from Japan. Next question देखते हैं। Combine each sentence, each set of sentences into one sentences as directed. हमको यहाँ पे क्या करना है, ये टॉपिक जो है वो सिंथेसिस है। फ्रेंड्स देखें कि सिंथेसिस, क्लॉज और कंजक्शन तीनों ही फ्रेज, फ्रेजेस को कनेक्ट करने का काम करते हैं या सेंटेंस को कनेक्ट करने का काम करते हैं। यहाँ पर भी हमारे पास में दो सेंटेंस है, तो इसके अंदर हमको क्या बनाना है, सिंपल सेंटेंस बनाना है, ठीक है। तो जब कोई भी सेंटेंस, कोई भी दो सेंटेंस में से फर्स्ट वाला अगर पैसिव वॉइस फॉर्मेशन के अंदर दिया जाता है तो उसको हम पास्ट पार्टिसिपल में मेक करते हैं। तो कैसे करेंगे उसको, the college having been Having been closed comma the boy, दूसरा सेंटेंस हम एज इट इज रख देंगे, the boy went home. Clear? Next sentence देखें। अब ये हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, तो कॉम्प्लेक्स के अंदर जनरली हम इफ, वेदर, दैट ये सब यूज करके लिखते हैं। तो यहाँ पर ये फर्स्ट सेंटेंस जो है, ही मे बी इनोसेंट, कि वो इनोसेंट हो सकता है, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। तो हम यहाँ पे कैसे करेंगे, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता, I don't know whether he may be innocent, इस तरह से सॉल्व होगा। Next question, question number 6, 2 marks का है। यहाँ पर देखेंगे join the following sentence using the word given in bracket. क्या आपके, आ, पास में सेंटेंस दिए गए हैं और वहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर ऑप्शन दिखा है गॉट अबाउट, गॉट ओवर। ठीक है, तो पहला सेंटेंस पढ़ लेंगे हम। My cousin has not still the death of his mother's. तो क्या है कि मेरा जो चचेरा भाई है, मेरा कजन है, वो अभी तक बाहर नहीं आ पाया या उबर नहीं पाया है अपनी माँ की डेथ से। तो यहाँ पे गॉट ओवर का मीनिंग जो होता है उबरना होता है या बाहर आना होता है। तो हम यहाँ पे गॉट ओवर को यहाँ पे फिल कर लेंगे सेलेक्ट करके। Duryodhan could not put up with या put on about his insult. तो यहाँ पे इसका राइट जो आंसर है पुट अप विद है, मतलब क्या है कि वो उसको सहन नहीं कर सका। Duryodhan could not put up with his insult, कि वो अपनी, अ, जो इंसल्ट है उसको सहन नहीं कर पाया। तो फ्रेंड्स ये हमारा प्री बोर्ड का सेकंड पार्ट था जिसको अभी हमने आपके सामने एक्सप्लेन किया। तो मेरा, आ, यहाँ पर सारे बच्चों को ये सजेशन है कि कोई भी हम रीडिंग पोर्शन करें तो सबसे पहले हमको क्वेश्चंस को, आ, एक बार स्टडी कर लेना है, जिससे हमको आंसर को सर्च करने में पैसेज में से, आ, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी और बहुत कम टाइम हमको उसमें से मिलेगा। ग्रामर पोर्शन को हम थोड़ा ट्रिक से, आ, लेकर चलेंगे जिससे वो करने में हमको ईजी रहेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर वीडियो में। Thank you.